तो अभी हम लोग पहुंच गए हैं बेलाश्वरा मंदिर। सो ये पुरी कोणार्क हाईवे से बाली घाई के सामने में है। सो ये मंदिर बहुत ही सुंदर है, बहुत ही खूबसूरत है और ये भोलेनाथ का मंदिर है। सो आप ये देख सकते हो मंदिर।
ये भोलेनाथ का एक बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है जो पुरी कोणार्क एक्सप्रेसवे से जब आप कोणार्क की तरफ जाते हो वहाँ पे मौजूद है। ये आपका नियरेस्ट जो बीच है यहाँ पे वो है बालीघाई बीच और ये जो एरिया है वो है बालूखंड एरिया। सो अगर आप पुरी से आ रहे हो तो अप्रॉक्स उन्नीस किलोमीटर या उन्नीस किलोमीटर से थोड़ा ज़्यादा आपको राइड करना पड़ता है और आप यहाँ पे पहुँच जाओगे अगर आप कैब से आ रहे हो तो। और अगर आप पुरी से कैब बुक करके आते हो या मतलब कोई भी दूसरा ऑटो वगैरह बुक करके आते हो तो भी आप आ सकते हो। आप आने में आपको लगभग बहुत ज़्यादा होगा तो आधे घंटे का समय लगेगा, आप ये मंदिर पहुंच जाओगे। आप देख सकते हो ये मंदिर कितना सुंदर है, कितना साफ़ है और कितना शांत है। और ये मंदिर में जो पेंटिंग का काम I think recently हुआ होगा, इसीलिए इतना नया अभी लग रहा है। सो आगे देखते हैं। मुख्य मंदिर में प्रवेश करने के बाद आपको सीढ़ी से थोड़ा नीचे उतरना पड़ेगा। यहाँ पे भोलेनाथ का जो शिवलिंग है वो यहाँ पे मौजूद है। आप यहाँ पे जाओगे, पुरोहित जी आपको वहाँ पे मिल जाएगा, आप वहाँ पे पूजा अर्पण कर सकते हो। और इसी के साथ में यहाँ पे पूजा अर्पण करने के बाद आप दिया भी बाहर में जाके अर्पण कर सकते हो। मैं और प्रियंका दोनों ही यहाँ पे आए हुए थे, सो हम लोगों ने भी यहाँ पे दो दिया जलाया और दिया से भगवान का यहाँ पे सब कोई आरती भी करते हैं। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे कितने सारे दिए जल रहे हैं। सो जो भी लोग यहाँ पे आते हैं वो, वो पूजा अर्पण करने के बाद दिया ज़रूर यहाँ पे जलाते हैं। और फिर आगे और एक मंदिर है जहाँ पे दर्शन करने के लिए चले जाते हैं। आप जब भी पुरी में जगन्नाथ देव के दर्शन करने के लिए आते हो और वहाँ से आप कोणार्क की तरफ जा रहे हो, सो आप ये जगह पे आ सकते हो। ये बहुत ही शांत जगह है और यहाँ पे भोलेनाथ के मंदिर के साथ साथ में एक माता का भी मंदिर है, सो आप यहाँ पे भी दर्शन कर सकते हो। और आपको पूजा सामग्री जो भी चाहिए होगा वो मंदिर के गेट के बाहर में दुकानें हैं जहाँ से आपको मिल जाएगी, वो आप संग्रह कर सकते हो, परचेज़ कर सकते हो। दिया भी मिल जाएगा, फूल भी मिल जाएगा, सब कुछ आपको यहाँ पे प्रसाद सब मिल जाएगा। आप वहाँ से आके फिर यहाँ पे पूजा अर्पण कर सकते हो। और उसी के साथ में आप यहाँ पे देख सकते हो दो मंदिर है, एक है भोलेनाथ का मंदिर और एक है माता का मंदिर। सो ये पहला जो मंदिर है ये भोलेनाथ का है और ठीक उसी के सामने जो मंदिर दिख रहा है वो माता का मंदिर है।
आगे हम लोग देखने वाले हैं रसोई, जहाँ पे भोलेनाथ के लिए जो प्रसादी बनता है, जो भोग बनता है वो बनाया जाता है। और उसी के साथ में जो माता का भी भोग है वो इसी जगह पे बनता है। यहाँ पे बहुत सारे चूल्हे आप देख पा रहे हो जहाँ पे भोग बनता है। रेगुलर बेसिस में यहाँ पे भोग बनता है मॉर्निंग के टाइम पे। और ये जगह आप आके आप खुद से जब देखोगे तब आपको समझ में आएगा। और ये जगह पे ये मंदिर दर्शन करने के बाद सामने आपको बालीघाई बीच भी मिलेगा जो ढाई से तीन किलोमीटर डिस्टेंस पे है। ढाई से तीन किलोमीटर नहीं दो किलोमीटर होगा। आप वहाँ पे जाके वो बीच भी देख सकते हो।
सो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट पे ज़रूर बताएं और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और उसी के साथ में अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो ऐसे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको और भी मिलते रहेंगे। सो उससे पहले मैं जानना चाहूँगा, कमेंट पे ज़रूर बताना दोस्तों कि ये मंदिर आपको कैसा लगा। और ये वीडियो संबंधित अगर आपको कोई जानकारी चाहिए या आ, beleswara mandir के बारे में आपको और कुछ डिटेल्स में जानना है, आप कैसे यहाँ तक पहुँचोगे, सो आप मुझे कमेंट पे बता सकते हो। सो डेफिनेटली मैं आपको उसमें इंफॉर्मेशन शेयर करूँगा। और पुरी से ये मंदिर पास ही में है तो आप ज़रूर जा सकते हो वहाँ पे। Thank you friends.